असलाम उलाइकूम, Welcome to MH Kitchen आज हम आपके साथ रिंग समोसा की रेसिपी शियर करेंगे चले हम वीडियो स्टार्ट करते हैं बाउल में मैदा शाभ़ार कर देंगे 1 कब हाफ टीस्पून नमक शाभ़ार कर देंगे 140 चाभ़ार शाभ़ार कर देंगे आयल शामिल कर देंगे 1 टेबल स्पून इसे मिक्स कर देंगे अब इसमें पानी शामिल कर देंगे इसका आटा गून लेंगे आटे को हमने गून लिया है अब हम इसे कवर करके साइड पर रख देंगे अब हम स्मोसे की स्टफिंग क्यार करेंगे जिसके लिए तो मीडियम साइस के आलू जिने हमने बॉायल करके मैश कर लिया अब इसमें 1.5 टी स्पून अनारदना शामिल कर देंगे 1.5 टी स्पून डेड चिली पाउडर शामिल कर देंगे 1.5 टी स्पून जीरा शामिल कर देंगे हाफ टी स्पून सॉल्ट शामिल कर देंगे हाफ टी स्पून हल्दी शामिल कर देंगे वन टेबल स्पून हम इसमें कॉन्फलर शामिल कर देंगे इसे मिक्स कर लेंगे साथ ही हम इसमें वन टेबल स्पून हरा दनिया शामिल करके इसे मिक्स कर लेंगे स्टफिंग हमारी त्यार, अब हम इसे साइड पर लख देंगे भूम से के आटे को फूंदे हुए 20 मिनट हो गई है, अब हम खुश्क मैदा डस्ट करके डो को नीट कर लेंगे नीट करने के बाद अब हम इसे 2 हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे अब हम एक हिस्से को लेंगे इसका एक पेड़ा बना लेंगे अब हम इसे हाथ से प्रेस करके रोलिंग पिन की मदद से इसके ब्रीक सी रोटी बेल लेंगे अब हम एक छूरी की मदद से इसके साइड्स को कट कर लेंगे इसी तरह हम बाकी की डो को बेल के कट कर लेंगे अब जो हमने आलू की स्टफिंग तियार की दी वो हम इस पे फेला देंगे अब जो दूसरी डो हमने बेल के स्क्वेर शेप में कट की थी हम इससे कवर कर देंगे अब हम इसे हाथ से प्रेस कर लेंगे अब हम छुरी की मदद से इसकी लंबी-लंबी स्ट्रिप्स कर लेंगे ट्रिप्स को हमने कट कर लिया है अब हमें कटी हुई स्ट्रिप लेंगे इसको 6-7 दफ़ा ट्विस्ट करेंगे अब हम इसके कॉर्णर पर पानी लगाएंगे करके अब हम इसके एक कॉर्णर पर पानी लगाएंगे दूसरे कॉर्णर को उठा के इस पर राक के प्रेस कर देंगे इसी तरह हम बाकी के रिंग समोसा त्यार कर लेंगे आयल को हमने पहले ही मीडियम फ्लेम पे प्री हीट कर लिया था अब हम इसमें रिंग समोसा डाल के इने फ्राई कर लेंगे रिंग समोसा हमारे फ्राई हो गई हैंब हम इसे निकाल लेंगे इसी तरह हम बाकी के समोसे फ्राइ कर लेंगे अगर आपको हमारी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शियर और सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन का भी प्रेस करें और हमें टिक टॉक और इंस्टा पे भी फॉलो करें